हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके साथ मोना और आप देख रहे हैं health केयर। सर्दियों के मौसम में सबसे ज़्यादा पौष्टिक फल अमरूद होता है, इसलिए अमरूद को सर्दियों में फलों का राजा भी कहा जाता है। क्या आप जानते हैं अमरूद पेट से जुड़ी समस्याओं को ठीक करने में बहुत उपयोगी फल माना गया है। अमरूद डायबिटीज़ जैसी कई गंभीर बीमारियों को भी नष्ट करता है। सो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं अमरूद खाने के फ़ायदे।
पहला, मुंह के छाले दूर भगाएं। ठंडा गर्म खाने या शरीर की तासीर गर्म होने से मुंह में काफ़ी छाले हो गए हैं या अक्सर माउथ अल्सर की समस्या रहती है तो अमरूद की नई कोमल पत्तियों को चबाना या दातून करने से आराम मिलता है। दूसरा, कब्ज से पाएं छुटकारा। अमरूद खाने से कब्ज और पेट की कई तरह की अन्य समस्याओं से छुटकारा मिलता है। अमरूद शरीर के मेटाबॉलिज्म को संतुलित रखता है। तीसरा, त्वचा पर लाए ग्लो। अमरूद का नियमित सेवन इसमें मौजूद पोटेशियम के कारण त्वचा का खोया ग्लो वापस लाता है, साथ ही कील मुहासों से भी छुटकारा दिलाता है। चौथा, अमरूद खाकर घटाएं मोटापा। मोटापे की मुख्य वजह शरीर में कोलेस्ट्रॉल का स्तर बढ़ना होता है। अमरूद में मौजूद फाइबर और अन्य खनिज तत्व शरीर से कोलेस्ट्रॉल को कम कर देते हैं, जिससे मोटापा घटता है। साथ ही कोलेस्ट्रॉल का कम लेवल शरीर को हार्ट अटैक या दिल की अन्य बीमारियों से बचाता है। पांचवा, नशे का असर करे कम। अगर किसी व्यक्ति को भांग का नशा चढ़ गया हो तो उसे अमरूद के पत्तों का रस पिलाकर या पत्ते चबाने के लिए देकर नशा कम किया जा सकता है। छठा, अमरूद के पौष्टिक एवं स्वस्थ वर्धक गुण। अमरूद में विटामिन, कार्बोहाइड्रेट और फाइबर भरपूर मात्रा में होता है। ये विटामिन सी का भी बेहतरीन स्रोत है। अमरूद का सेवन पेट साफ करने के अलावा आँखों के लिए भी फायदेमंद है। सातवां, हीमोग्लोबिन की कमी दूर करें। पका हुआ अमरूद खाने से शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी दूर होती है। ऐसे में महिलाओं को पका हुआ अमरूद ज़रूर खाना चाहिए। वहीं अमरूद हड्डियों को भी मजबूत बनाता है। आठवां, पेट दर्द में लाभकारी अमरूद। पेट दर्द होने पर पके अमरूद में नमक मिलाकर खाने से पेट दर्द कम होता है। अमरूद के पत्तों को पीसकर उसमें काला नमक डालकर खाने से भी पेट दर्द ठीक हो जाता है। पेट दर्द में अमरूद के पत्तों को पीसकर पानी में घोलकर पीना भी फायदेमंद है। नौ, दांत दर्द में फ़ायदेमंद अमरूद। दांत में दर्द होने पर अमरूद की पत्तियों को दांत से चबाने से दर्द ठीक हो जाता है। मसूड़ों में सूजन या दर्द होने पर अमरूद के पत्तों को हल्के गर्म पानी में उबालकर कुल्ला करने से लाभ होता है। दस। खांसी जुकाम ठीक करने में अमरूद को राख या बालू में सेक कर रोज़ाना सुबह शाम सेवन करने से काली खांसी ठीक होती है। अमरूद पर नमक और काली मिर्च लगाकर खाने से कफ संबंधी रोग दूर होता है। वहीं जुकाम होने पर पके अमरूद के बीजों को खाने के बाद पानी पी ले, लाभ मिलेगा।
सो फ्रेंड्स, देखा आपने अमरूद खाने के फ़ायदे। ऐसे ही health से जुड़ी अपडेट्स जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और देखते रहिए health केयर।